Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए जनरल साइंस के टॉप 22 क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो भी आपके आने वाले एग्जाम्स हैं, railway, NTPC, group D और उसके अलावा SSC, PSC और जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और railway के एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि railway के एग्जाम में जनरल साइंस के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसलिए आपकी वीडियो स्पेशल है, इस वीडियो को आप आखिरी तक देखें और आप हमारे साथ इस वीडियो में मॉक टेस्ट की तरह सॉल्व जरूर करें, आपका प्रैक्टिस हो जाएगा यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो। टोटल 22 क्वेश्चन है, आप लास्ट में अपना स्कोर भी जरूर कमेंट बॉक्स में लिखें। इसके अलावा दोस्तों, आपने चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है। तो आपके पास दोस्तों तीन सेकंड का समय मिलेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। चार ऑप्शन है, अधिवृक्क ग्रंथि से, थायराइड ग्रंथि में, थाइमस में या पीतपिंड में। चलिए, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है अधिवृक्क ग्रंथि में। ठीक है, मानव शरीर में जो रक्तचाप होता है, ब्लड प्रेशर नियंत्रित होता है। देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि रक्तचाप किससे मापते हैं, तो रक्तचाप मापने का जो यंत्र होता है होता है स्फेग्नोमैनोमीटर। ठीक है, और आदर्श रक्तचाप कितना होता है, वन ट्वेंटी बाई एट्टी। ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आप ये जरूर याद रखेंगे, इस रक्तचाप मापने का जो यंत्र होता है स्फेग्नोमैनोमीटर। ठीक है, और नियंत्रित कहाँ से होता है, अधिवृक्क ग्रंथि से। चलिए अगला क्वेश्चन है फिर हमारा, जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं आपको बताना है। ऑप्शन है एड्रिनल, पिट्यूटरी, थायराइड या उपयुक्त सभी। चलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एड्रिनल से। ठीक है, जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं, एड्रिनल से। मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी तथा बहिःस्रावी दोनों का की तरह कार्य करती है? ऑप्शन दे रखे हैं, आप जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में अपने आंसर जरूर बताएं। ऑप्शन ए अग्नाशय। ठीक है, मानव शरीर की अग्नाशय ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी तथा बहिःस्रावी दोनों तरह का कार्य करती है। क्वेश्चन फोर्थ हमारा, इंसुलिन है एक प्रकार का क्या है ये? नमक, हार्मोन, एंजाइम या विटामिन। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी हार्मोन। ठीक है, इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन है। क्वेश्चन फिफ्थ दोस्तों, थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? ऑप्शन है यकृत, गला, कांख या इनमें से कोई नहीं। जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गला। ठीक है, थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ पे है? गला में। ठीक है, ऑप्शन बी। किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? अल्फा कोशिका, डेल्टा कोशिका, तंत्रिका कोशिका या बीटा कोशिका? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बीटा कोशिका से। ठीक है, बीटा कोशिका से इंसुलिन का स्रावण होता है। ठीक है, बीटा कोशिका से। क्वेश्चन सेवेंथ है दोस्तों, इंसुलिन उत्पादित होता है। आपको बताना है इंसुलिन कहाँ से उत्पादित होता है? पीयूष ग्रंथि द्वारा, पित्ताशय द्वारा, आंत द्वारा या पेनक्रियाज द्वारा। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पेनक्रियाज द्वारा इंसुलिन का उत्पादन होता है। क्वेश्चन एट है, इंसुलिन की खोज किसने की थी? आपको बताना है कि इंसुलिन की खोज किसने की थी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Banting M Best ने। ठीक है, बैटिंग बेस्ट ने इंसुलिन की खोज की थी।
लैंगरहैंस के दीपकाय जो इंसुलिन का स्राव करती है स्थिर होते हैं। ऑप्शन है तिल्ली, मस्तिष्क, अग्नाशय, यकृत। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अग्नाशय, ठीक है। लैंगरहैंस के दीपकाय जो इंसुलिन का स्राव करती है स्थिर होते हैं अग्नाशय में। क्वेश्चन टेंथ है दोस्तों, कंकाल की मांसपेशियों की अनुमानित संख्या क्या है? कंकाल की मांसपेशियों की अनुमानित संख्या क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी सेवन हंड्रेड, ठीक है, ऑप्शन डी, ठीक है, seven hundred. Question number eleventh है, मनुष्य के शरीर की सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी कौन सी है? मनुष्य के शरीर की सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी कौन सी है? ऑप्शन है, इसका आंसर आप बताएं। जबड़ा, ठीक है, जबड़ा जो है सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी है मनुष्य के शरीर की। क्वेश्चन ट्वेल्थ है, किसकी पेशियों में स्वस्पंदन का गुण पाया जाता है? हृदय, वृक्क, यकृत, आंत। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है हृदय, ठीक है, हृदय, option A. Question number thirteen है, किस अम्ल के मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य को थकान महसूस हो, महसूस होती है? ऑप्शन है लैक्टिक अम्ल, यूरिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, पायरुविक अम्ल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों लैक्टिक अम्ल, ठीक है, ऑप्शन है लैक्टिक अम्ल। लैक्टिक अम्ल में दोस्तों इसमें मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य को थकान, थकावट महसूस होती है। क्वेश्चन फोर्टीन है, मानव शरीर के निम्नलिखित अंगों में से कॉर्निया किसका भाग है? कॉर्निया किसका पार्ट है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी आंख, ठीक है, कॉर्निया किसका पार्ट है? आंख का, ऑप्शन डी। नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग प्रयोग किया जाता है? रेटिना, कॉर्निया, नेत्रलेंस, संपूर्ण आंख। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कॉर्निया, ठीक है, नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग प्रयोग किया जाता है? कॉर्निया। नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण निम्न में से किस अंग द्वारा किया जाता है? ऑप्शन डी आइरिस, ठीक है, नेत्र में प्रवेश करने वाले आंख प्रकाश की मात्रा किस अंग द्वारा किया जाता है? नियंत्रण ये आइरिस द्वारा, ठीक है, ऑप्शन डी। आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? Pupil, cornea, iris, retina. Option D retina, ठीक है, आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? रेटिना पर। मानव नेत्र में उपस्थित रेटिना में रंगों में विभेद के लिए उपस्थित होते हैं। ऑप्शन दे रखे हैं, आप फटाफट इसका आंसर बताएं। ऑप्शन है कोन्स में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, आइरिस का क्या कार्य है? आइरिस का क्या कार्य है? पुतली का आकार को नियंत्रित करना, ठीक है, पुतली के आकार को नियंत्रित करना।
क्वेश्चन ट्वेंटी, हृदय वंचित है तो ये ऐच्छिक पेशी से। मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है? आपको बताना है कि मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है? तलवे पर, ठीक है, तलवे पर सर्वाधिक मोटी त्वचा होती है मानव शरीर में। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? मस्तिष्क, हृदय या चमड़ी या यकृत? तो राइट आंसर जो आएगा स्किन जो है, चमड़ी मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है, ठीक है, ऑप्शन सी। तो ये थे twenty two most important question. अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe जरूर करें और अपना कमेंट बॉक्स में स्कोर ज़रूर बताएं अपना, कितना आपका आपने राइट किया, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, आप व्यस्त रहें। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।